चली फ्रेम्स देखते हैं लाइट चली गई है दाल लेकिन मेरी हो गई है दाल देखिए अच्छे से हो गई है तो हम तड़का करते हैं हमने गैस आन कर लिए है लाइट मेरी गई है चली इंडक्शन हो गया बंद तो हम तड़का करते हैं गैस पर तड़के की त्यारी करते है तो इसके लिए मैंने इसके लिए मैंने देखी बबना चड़ा दिया है गैस पर अब इसको हम तड़के के त्यारी करते हैं तो इसमें हम डालेंगे तुवक्षी इसको आप चीज़े बनाएगा तो इसमें टेस्ट आएगा तो इसमें जाएगा अब जाएगा इसमें थोड़ा जीरा जीरा जाएगा जीरे के साथ जाएगा मेरा इस्पेशल तड़का जो भी हम आपको दिखाते हैं और जीरा थोड़ा हो जाएगा इसमें डालेंगे देखिए मेरे पास है जिंजर नारयल और ये खिशमेश इस सब एकसाथ जाएगा इसके अंदर जाएगा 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 यही लेस का स्पेशल तड़का जोस्त दाल को बहुत स्वाद बनाएगा लाइट नहीं यह लाइट चरी रेगे इंडेक्शन बंदो गया कि गैस बन करना पड़ा बहुत टेस्टी दाल बनती है ऐसे बना के आप जरूर देखेगा अपली एक बार हलका से यह नारियल थोड़ा से ब्राउन हो जाएं वही गई है किशमेश नारियल जिंगर आप इसमें लगसा नहीं डालते हैं जिंगर आप बाद में भी डाल सकते हैं जैसे आपकी इच्छा करें पर हमने को तड़के में डालिए वो टेस्टी अलगाता है तो चलिए अब इसमें हम डाल देते हैं अपनी मूंगी डाल रोस्टेड मूंग डाल देखिए बहुत बड़ी है बहुत टेस्टी एक बास जरूर बनाएगा प्लीज बनाकर देखिएगा अच्छा लगे तो लाइक करिएगा सब्सक्राइब के देगा अब इसको मैं आपको डिस वाश करती हूं तब दिखाती हूं को देखिए श्माने अब करती है अब इसको मैं अब दिखाती हिए अब इसको के सीके है कल दूख दिखाती है कल दूख लाइव तो खारते हिए पहल से बहुत दिक्कत होगी यह मत देखिए इसको में बावल में करके दिखाती हूँ आप अब इसको आप गार्णिश कर से इतनी मेपाल धनिया है नहीं हरा खतम हो गया इतनी इसको आप धनिया से उपर से गार्णिश कर लीजिए अगर करना चाहते हैं तो अदर्वाइश तो यह ऐसा ही बहुत अच्छी है पर निश के जरूरत नहीं इसमें कुछ है तो बस मेरी दाल और मुस्त तयार है अब आप तभी देखेंगे खाएंगे तभी आप पताएंगे वह पर पढ़िया दाल है तो यह देखेंगे यह बन के मेरी दाल तयार है रोस्टेड मूम स्पेशल तड़का दाल यह एकपर बनाना तो बनता है आप एकपर बनाये और खाएंगे और फिर ज़रूर बताएगा प्लीज थैंक फर वाचिंग फिर मिलते नेक्स्ट वीडियो में कुछ अलग सा लेके थैंक यू बाबाए